कुंभ राशि, गज केसरी योग, नवम पंचम राज योग, तिर एकादश योग, ये तीन तरह के शुभ योग मंगलवार के दिन आपके लिए बनने वाले हैं। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं कुंभ राशि के बारे में। 14 जुलाई मंगलवार का दिन आपके लिए कैसा रहेगा और इस वीडियो में बात करेंगे कि मंगलवार की सुबह, दोपहर, शाम और रात आपके लिए कैसी रहेगी। दोस्तों, हमारा राशिफल चंद्र राशि पर आधारित है। जानकारी बताने से पहले आप सभी से अनुरोध है कि ओम नमः शिवाय जरूर लिखें और साथ ही वीडियो को लाइक कर दें। जो लोग चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही घंटी के बटन को दबा दें। दोस्तों, चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं 14 जुलाई मंगलवार के पंचांग के बारे में। 14 जुलाई मंगलवार को श्रावण मास के कृष्ण पक्ष की नवमी तिथि रात आठ बजकर छब्बीस मिनट तक रहने वाली है। इस दिन दोपहर दो बजकर छह मिनट तक अश्विनी नक्षत्र रहेगा। इसके बाद भरणी नक्षत्र प्रारंभ होगा। मंगलवार के दिन धृति योग रहने वाला है। इस दिन चंद्रमा मेष राशि से गोचर करेंगे। इस दिन का शुभ समय दोपहर 12 बजे से बारह बजकर चौवन मिनट तक रहेगा और राहु काल का अशुभ समय दोपहर तीन बजकर तिरपन मिनट से शाम के पांच बजकर सैंतीस मिनट तक रहेगा। दोस्तों, इस दिन ग्रहों की चाल इस तरह से बनेगी कि बृहस्पति केतु धनु राशि में, शनि मकर राशि में, मंगल मीन राशि में, शुक्र वृषभ राशि में, सूर्य बुध राहु मिथुन राशि में रहने वाले हैं। ग्रह गोचर के आधार पर इस दिन बृहस्पति चंद्रमा में गज केसरी योग और नवम पंचम राज योग बना हुआ है और साथ ही सूर्य बुध और चंद्रमा के मध्य तीर एकादश योग बना हुआ है। दोस्तों, ये बेहद ही शुभ योग है, जिस वजह से कुंभ राशि वालों को कई तरह के बड़े लाभ मिलने वाले हैं। दोस्तों, शुरुआत करते हैं राशिफल से। सबसे पहले बात करते हैं सुबह से लेकर दोपहर दो बजे तक के समय की। मंगलवार की सुबह गर्मी का एहसास कुछ ज्यादा ही होने वाला है। सामान्य से जल्दी नींद खुलने वाली है। सुबह मन शांत रहेगा, लेकिन आपकी सोच गंभीर रहेगी। इस दिन आप में चुस्ती फुर्ती दिखाई देगी। आप एक्टिव और फिट रहेंगे और अपने शरीर पर आप बहुत ध्यान देने वाले हैं। इस दिन आप फिजिकल एक्सरसाइज, सैर सपाटे तक करने वाले हैं।
और अगर आप रेगुलरली इन चीज़ों को करते हैं तो इस दिन आप कुछ ज़्यादा ही मेहनत अपने शरीर के लिए करने वाले हैं। दोस्तों, इस दिन सुबह के समय में आपके पैरों के ऊपरी भाग में नसों में खिंचाव आ सकता है। आप में चंचलता बनी रहेगी, आपके नेत्रों में टिकाव की जरूरत पड़ेगी, यानी कि जहां जितना जरूरी हो उतना ही देखना चाहिए। इस दिन आप सजने संवरने में अपना समय व्यतीत करेंगे। आपका स्वभाव स्वतंत्र रहेगा। माता पिता का कहा इस दिन जरूर मान के चलें। दिन की शुरुआत भगवान श्री गणेश जी की पूजा अर्चना के साथ करें। दोस्तों, बात करें दोपहर दो बजे से लेकर रात साढ़े आठ बजे तक की, इस समय में स्वभाव में बड़ा परिवर्तन देखने को मिलेगा। आप अपनी चिंताओं से मुक्त हो जाएंगे और आपका स्वास्थ्य भी बेहतर होगा। इस समय में आप काफी मौज मस्ती करने वाले हैं। काम के साथ साथ मनोरंजन के साधनों में भी आपकी रुचि रहेगी। इस समय में जीवन साथी धन संबंधी मामलों में लापरवाही बरतने वाला है। इस समय में आप अपनी चतुराई से धन लाभ कमाने में कामयाब रहेंगे। सामाजिक कामों में भी आपकी भागीदारी बनेगी। आपको सामाजिक स्थलों पर आना जाना पड़ सकता है। जरूरी कामों के चलते खाने पीने का ख्याल इस समय में जरूर रखें। परिस्थितियों को आप अपने अनुकूल बनाने में कामयाब रहेंगे। मित्रों से सहयोग मिलेगा और पुराने निवेश से लाभ की प्राप्ति होगी। दोस्तों, यह समय आपके अनुकूल है। बात करें रात साढ़े आठ बजे के बाद के समय की, इस समय में आपका वैवाहिक जीवन खुशहाल रहेगा। लाइफ पार्टनर के साथ प्यार और विश्वास बढ़ेगा और नजदीकियां भी बढ़ेंगी। दोस्तों, समय आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ है। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगे, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।